नमस्ते दोस्तों, YouTube channel Dev AGRI POINT पर आपका स्वागत है। तो दोस्तों फिर से मैं आपके लिए आज एक नया टॉपिक लेकर आया हूँ। तो दोस्तों आज हम तारामीरा की फसल के बारे में पढ़ने वाले हैं, यानी कि Rocket Kresh. तो दोस्तों सबसे पहले तारामीरा का वानस्पतिक नाम के बारे में जानते हैं। दोस्तों तारामीरा का वानस्पतिक नाम इरूका सटाइवा होता है। दोस्तों इसका कुल ब्रेसिकेसी होता है। दोस्तों तिल तारामीरा तिलहनी फसल है। दोस्तों अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब करें एवं बेल आइकन को जरूर दबाएं। दोस्तों यदि आपको इस क्रॉप के नोट्स चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल से प्रोवाइड कर सकते हैं। दोस्तों चैन टेलीग्राम चैनल की लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आगे बात करते हैं दोस्तों, तारामीरा तिलहनी फसल है जो उत्तरी भारत व राजस्थान में रबी मौसम में उगाई जाती है। दोस्तों इसके बीजों से तेल प्राप्त होता है जो सरसों के तेल के समान ही होता है। दोस्तों तारामीरा के बीज में 35% तेल पाया जाता है। तो आगे बात करते हैं तारामीरा की जलवायु के बारे में। दोस्तों तारामीरा समशीतोष्ण जलवायु का पौधा है। दोस्तों इस फसल को 15 डिग्री से 30 डिग्री सेल्सियस तापमान की आवश्यकता होती है। दोस्तों फसल पकते समय मौसम शुष्क व साफ आर्द्रता का उपयुक्त रहता है। दोस्तों आगे बात करते हैं तारामीरा के लिए मृदा एवं खेत की तैयारी। दोस्तों तारामीरा सभी प्रकार की भूमियों में उगाई जा सकती है। दोस्तों खेत की तैयारी के लिए दो से तीन जुताई देसी हल या कल्टीवेटर से कर पाटा लगाकर मृदा को भुरभुरी बना लेना चाहिए। तारामीरा की खेती अधिकांश बारानी क्षेत्रों में की जाती है। आगे बात करते हैं दोस्तों तारामीरा की उन्नतशील किस्मों के बारे में। तो दोस्तों पहले देखते हैं I T S A T सत्ताईस, आर टी ए एम तीन सौ चौदह, आर टी ए एम दो हजार दो, आर टी एस ए एक सौ पचास। तो दोस्तों यह है तारामीरा की उन्नतशील किस्में। दोस्तों आगे बात करते हैं तारामीरा की बीज दर एवं बीजोपचार के बारे में। दोस्तों तारामीरा की फसल के लिए चार किलोग्राम प्रति हेक्टेयर बीज पर्याप्त रहता है। दोस्तों बुआई से पहले मैंकोजेब दो ग्राम या ट्राइकोडर्मा छह से दस ग्राम छह से दस ग्राम प्रति किलोग्राम बीज की दर से उपचारित करें। दोस्तों आगे बात करते हैं तारामीरा की बुआई का समय एवं विधि, यानी कि किस समय तारामीरा को बोया जाए। दोस्तों तारामीरा की बुआई 15 अक्टूबर से 30 नवंबर तक कर देनी चाहिए। दोस्तों इसमें कतार से कतार की दूरी 45 सेंटीमीटर तथा पौधे से पौधे की दूरी 10 से 15 सेंटीमीटर रखनी चाहिए। दोस्तों आगे बात करते हैं तारामीरा में खाद एवं उर्वरक के बारे में। दोस्तों तारामीरा की फसल में 30 किलोग्राम नाइट्रोजन यानी कि नाइट्रोजन, 15 से 20 किलोग्राम फास्फोरस प्रति हेक्टेयर देना चाहिए। तो तारामीरा तेल वाली फसल है, इसलिए इसमें 200 से 250 जिप्सम प्रति हेक्टेयर देना लाभकारी होता है। दोस्तों आगे बात करते हैं तारामीरा की सिंचाई के बारे में, यानी कि किस प्रकार सिंचाई की जाए। तो दोस्तों सबसे पहले ये जानते हैं कि तारामीरा की फसल बारानी क्षेत्रों में उगाई जाती है, इसलिए इसमें सूखा सहने की क्षमता होती है, यानी कि इसमें पानी बहुत दिनों तक बहुत दिनों तक जरूरत नहीं पड़ती है। यदि सिंचाई के साधन उपलब्ध हो तो दोस्तों प्रथम सिंचाई 40 से 45 दिनों में फूल आने से पहले करें एवं दूसरी सिंचाई फली में बीज बनते समय करें। दोस्तों आगे बात करते हैं तारामीरा के खरपतवार नियंत्रण के लिए। दोस्तों फसल में खरपतवार नियंत्रण के लिए फ्लूक्लोरालिन एक लीटर सक्रिय तत्व प्रति हेक्टेयर भूमि में मिला दे। दोस्तों आगे बात करते हैं तारामीरा के कीट के बारे में। दोस्तों देखते हैं मोइला यानी कि एफिड्स। दोस्तों मोइला कीट लगते ही मिथाइल पैराथियान दो परसेंट चूर्ण 25 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से फसल पर बुरकाव करें। तो दोस्तों आगे बात करते हैं तारामीरा का रोग, झुलसा रोग यानी कि ब्लाइट, तुलसी तुलसीता एवं सफेद रोली यानी कि या डाउनी मिल्ड्यू। दोस्तों इन रोगों के लक्षण दिखाई देते ही मैंकोजेब दो ग्राम प्रति लीटर पानी का घोल बनाकर छिड़काव करें। दोस्तों आगे बात करते हैं तारामीरा की उपज के बारे में, यानी कि एक बार फसल में कितनी उपज होती है। दोस्तों तारामीरा की उन्नत खेती से आठ से दस क्विंटल प्रति हेक्टेयर उपज प्राप्त होती है। दोस्तों इसी के साथ हमारा टॉपिक खत्म होता है। धन्यवाद दोस्तों।